Hey everybody, this is Anamika and you are watching Pathshala Rishikesh. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया में जितने भी sports awards हैं, मतलब जो भी इंपॉर्टेंट हैं, जहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, उनके बारे में हम आज की वीडियो में बात करेंगे। तो फिलहाल शुरू करते हैं। सबसे पहले आपके लिए एक क्वेश्चन है, हमेशा की तरह क्वेश्चन क्या है वो पढ़ लेते हैं। Who was the first female to receive Dronacharya award, यानी कि पहली महिला कौन थी जिनको कि dronacharya award से सम्मानित किया गया था। ये आपके पास चार ऑप्शन हैं, आपको आंसर देने की कोशिश करना है, बाकी आपको आंसर वीडियो के एंड में मिलेगा, ठीक है। तो फिलहाल शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं Major Dhyan Chand Khel Ratna Award के बारे में। आप सब लोग ने हाल ही में न्यूज़ सुनी होगी कि जो राजीव गांधी Khel Ratna अवार्ड है, ठीक है, उसका नाम चेंज करके अभी Major Dhyan Chand Khel Ratna Award रख दिया गया है। जब ये स्टार्ट हुआ था, मतलब 1992 में राजीव गांधी Khel Ratna स्टार्ट हुए थे, तब से लेके अभी 2021 तक इसको बोला जाता था राजीव गांधी Khel Ratna अवार्ड, ठीक है। लेकिन अभी हाल ही में इसका नाम चेंज करके क्या रख दिया गया है, Major Dhyan Chand Khel Ratna Award. तो इसलिए भी आपके लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि न्यूज़ में है। बाकी हम इसके इससे रिलेटेड सारे फैक्ट्स पढ़ेंगे, याद करेंगे। दिया किसके द्वारा जाता है ये? Ministry of Youth Affairs and Sports, जिसके कि मिनिस्टर कौन है अभी हमारे, अनुराग ठाकुर, ठीक है। ये भी आप नाम ध्यान रखेंगे, कौन है हमारे अभी स्पोर्ट्स मिनिस्टर, अनुराग ठाकुर। तो 1992 में आपका जो हाईएस्ट स्पोर्ट्स अवार्ड, इसको बोला गया कि आ, कौन सा अवार्ड होगा आपका, राजीव गांधी Khel Ratna अवार्ड। तो 1992 में ये स्टार्ट किया गया। तो क्वेश्चन बनता है कि सबसे पहले राजीव गांधी Khel Ratna अवार्ड किसको मिला था? तो विश्वनाथ आनंद, जो कि हमारे कौन है, चेस ग्रैंड मास्टर हैं, उनको आ, ये 1992 में सबसे पहली बार दिया गया था। तो क्वेश्चन अगर बनेगा कि पहले कौन थे रिसीवर राजीव गांधी Khel Ratna अवार्ड के, तो आप क्या आंसर करेंगे, विश्वनाथ आनंद, जो कि हमारे चेस ग्रैंड मास्टर हैं, ठीक है। तो और बात कर लेते हैं कि क्या क्या इसमें दिया जाता है। तो जो आपका राजीव गांधी Khel Ratna अवार्ड है, यानी कि जो Major Dhyan Chand Khel Ratna अवार्ड है, उसमें दिया क्या जाता है अभी 2021 में, इसमें क्या क्या दिया जाता है, एक मेडल, एक सर्टिफिकेट और कैश प्राइस दिया जाता है 25 लाख का, ठीक है। पहले ये कितना हुआ करता था, 5 लाख इसमें पहले कैश प्राइस हुआ करता था और बाकी एक मेडल हुआ करता था और एक सर्टिफिकेट। लेकिन अभी अभी इसकी जो कैश प्राइस मनी है वो बढ़ा दी गई है, 25 लाख इसमें अभी दिए जाते हैं। तो ये भी आपको याद रखना है कि मतलब क्योंकि इसकी जो कैश प्राइस मनी होती है वो चेंज होती रहती है। तो हम अभी 2021 के बारे में बात करें तो 2021 का हम डेटा लेके चलेंगे तो 25 लाख इसमें अभी दिए जाते हैं, ठीक है। कौन इसको दिया जाता है, मतलब एक कमेटी बनाई गई है जो कि तय करती है कि किसको ये अवार्ड दिया जाता है, ठीक है। वो कमेटी क्या देखेगी कि किसी भी स्पोर्ट्स पर्सन का over the period of 4 year, मतलब 4 साल में कोई आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस किसी भी स्पोर्ट्स पर्सन की रही हो तो उसको ये अवार्ड दिया जाएगा, मतलब उसका नाम नॉमिनेट होगा, फिर उसको ये अवार्ड दिया जाएगा, ठीक है। जैसे कि हमने बात करी किसके नाम पे ये रख दिया गया है, मेजर ध्यानचंद। कौन है हमारे, इनको बोला जाता है हॉकी के जादूगर भी बोला जाता है। बहुत ही क्रिटिकल रोल था इनका हमारे हॉकी के फील्ड में, तो इसलिए इनके नाम पे ये रख दिया गया है, ठीक है। अभी सिक्स्थ ऑफ अगस्त 2021 से इसका नाम चेंज हुआ है, ठीक है।
कुछ और फैक्ट्स की अगर हम बात करें तो 2001 में किसको, अभिनव बिंद्रा जो कि शूटर हैं, आपको पता है, ठीक है, तो इनको यंगेस्ट रेसिपिएंट ये हुए थे कि जिनको ये अवार्ड दिया गया था। तो क्वेश्चन बनेगा कि सबसे यंगेस्ट कौन है जिनको कि Major Dhyan Chand Khel Ratna Award मिला था, तो कौन है आपके स्पोर्ट्स पर्सन अभिनव बिंद्रा, ठीक है। 2001 में इनको ये अवार्ड मिला था, मतलब राजीव गांधी Khel Ratna Award के नाम से ही इनको मिला था। कुछ और बात करें तो पंकज आडवाणी, इनका नाम आपने सुना होगा, कौन है ये? आ, ये दो स्पोर्ट्स खेलते हैं आपके, स्नूकर्स और बिलियर्ड्स, ठीक है। इन दो स्पोर्ट्स में ये ओनली पर्सन है जिनको कि दो स्पोर्ट्स में राजीव गांधी Khel Ratna Award मिला है। तो आप ध्यान रखेंगे इनका नाम भी। आपसे ऐसे भी पूछ सकता है कि पंकज आडवाणी कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं, तो बिलियर्ड्स एंड स्नूकर जो भी आपको ऑप्शन में मिलेगा आप उस पर टिक करेंगे, ठीक है। ये हाल ही में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने उत्तर प्रदेश के मेरठ में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी किसके नाम पे रखी है, मेजर ध्यानचंद जी के नाम पे रखी है, उसका उद्घाटन करा है, उसी की ये फ़ोटो है, तो इसलिए भी ये न्यूज़ में है, ठीक है। अभी हाल ही में सेकेंड ऑफ जनवरी को इसका उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि किस किस को जो ध्यानचंद Khel Ratna Award है 2021 में दिया गया है, तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे कि 2020 में पाँच लोगों को दिया गया था, 2021 में ये 12 लोगों को दिया गया। एटलीस्ट आपको नंबर तो याद रख लेनी ही है कि कितने लोगों को ये दिया गया है 2021 में। नाम भी पढ़ लेते हैं हम, क्योंकि ऑप्शन में पूछा जा सकता है कि इनमें से किसको नहीं दिया गया है, तो आपको इनके नाम भी याद होने चाहिए। नीरज चोपड़ा, आप सब लोग वाकिफ़ हैं इनसे, एथलीट हैं, यानी कि जेवलिन थ्रो ये करते हैं, ठीक है। ओलंपिक में ये हमारे लिए गोल्ड लेके आए हैं अभी अभी, ये आपको पता ही है, ठीक है। Ravi Kumar Dahiya free styling wrestling, इनके आप स्पोर्ट्स भी ध्यान साथ साथ में याद करते जाएंगे। लोवलीना बोरगोहेन बॉक्सिंग, बी से बॉक्सिंग याद रख सकते हैं। पी आर श्रीजेश हॉकी के ये प्लेयर हैं, ठीक है। अवनी लेखरा पैरालंपिक शूटिंग में अगेन ये भी दो मेडल हमारे लिए लेके आई हैं, एक टेन मीटर एयर राइफल में इन्होंने गोल्ड जीता है और एक फिफ्टी मीटर एयर राइफल में इन्होंने ब्रॉन्ज जीता है, ठीक है। ओनली वुमेन बनी है ये जिन्होंने पैरा ओलंपिक में दो मेडल एक साथ लेके आई हैं। Sumit Antil again para athlete हैं, ये भी जेवलिन थ्रो से हैं। अगर आपको नीरज चोपड़ा का नाम याद है तो आपको सुमित अंतिल का नाम भी याद होना चाहिए, लेकिन ये पैरा एथलीट हैं, ठीक है। प्रमोद भगत ये पैरा बैडमिंटन से हैं। कृष्णा नागर पैरा बैडमिंटन से again. Manish Narwal Paralympic shooting से हैं ये। मिताली राज क्रिकेटर आप सब लोगों को पता है। सुनील छेत्री बताने की ज़रूरत नहीं है, फुटबॉलर हैं, ठीक है। मनप्रीत सिंह हॉकी से, ये हमारे इंडियन हॉकी टीम के कैप्टन हैं, ठीक है। कौन? मनप्रीत सिंह। तो ये बारह लोग हैं जिनको कि 2021 में Major Dhyan Chand Khel Ratna Award दिया गया है, तो आप इनके नाम ध्यान रखेंगे और नंबर तो आपको ध्यान रखना ही है, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं Arjuna Award के बारे में। Arjuna Award किसके द्वारा दिया गया दिया जाता है? Again Ministry of Youth Affairs and Sports, जिसके कौन है मिनिस्टर? अनुराग ठाकुर।
ठीक है, 1961 में ये स्टार्ट किया गया है क्या, अर्जुन अवार्ड। जैसे कि हमने बात करी थी ध्यानचंद अवार्ड कब करा गया था, 1992 में, मतलब राजीव गांधी Khel Ratna अवार्ड, और अर्जुन अवार्ड 1961 में। ठीक है, इसमें क्या दिया जाता है, 15 लाख रुपए की आपकी कैश मनी दी जाती है और एक स्टैचू दिया जाता है, ब्रॉन्ज स्टैचू, किसका, अर्जुन का। ठीक है, जो कि हमारे महाभारत में आपको पता है अर्जुना कौन है, तो उनका एक स्टैचू दिया जाता है और 15 लाख रुपए का कैश प्राइज़ दिया जाता है। किसको दिया जाता है, कोई भी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस करता है, अगेन मतलब क्या हो सकता है, वो अच्छी लीडरशिप करता है, अच्छी स्पोर्ट्समैनशिप करता है, या उसका वो जो भी हैं वो अच्छे डिसिप्लिन से हैं, तो इन सबको उन सबको मिला के ये जो पूरा क्राइटेरिया है इसको मिला के उसके बाद किसी भी पर्सन का नाम नॉमिनेट किया जाता है और उसको Arjun award ministry of youth affairs and sports के द्वारा दिया जाता है। ठीक है, अगर हम 2021 की बात करें तो 35 इंडियन एथलीट्स हैं जिनको कि अर्जुन अवार्ड दिया गया है। आप 35 के नाम तो याद नहीं रख सकते, लेकिन आपको ये याद रखना है कि कितनों को मिला है। अगर हम रफली आइडिया लगा लें तो 16 मेंबर तो आपके इंडियन हॉकी टीम से ही हैं जिनको कि इस बार अर्जुन अवार्ड दिया गया है। ठीक है, अगर कुछ और देख लें तो दीपक पुनिया को ये दिया गया है, सिमरनजीत कौर को ये दिया गया है, भवानी सिंह जो कि हमारी तलवारबाज थी कहाँ ओलंपिक में, इनको ये दिया गया है, और भाविना पटेल को ये दिया गया है। और भी अगर क्रिकेट से हम बात करें तो शिखर धवन ओनली क्रिकेटर बने हैं जिनको कि अर्जुन अवार्ड इस साल का दिया गया है। ठीक है, तो ये हमने बात कर ली अर्जुन अवार्ड के बारे में। नेक्स्ट देख लेते हैं Dronacharya award. Dronacharya award basically क्या होता है, जैसे हमने अपने अर्जुन अवार्ड और, और Khel Ratna अवार्ड, राजीव गांधी Khel Ratna के बारे में हमने क्या बोला कि किसी भी स्पोर्ट्स पर्सन को दिया जाता है, लेकिन जो आपका dronacharya award होता है वो बेसिकली किसी आउटस्टैंडिंग, मतलब जो भी कोच होगा जो अच्छा काम करेगा अपनी टीम के लिए, उनको ये अवार्ड दिया जाता है। तो मतलब हाईएस्ट स्पोर्ट्स कोचिंग अवार्ड इसको बोला जाता है, किसको, dronacharya award को। 1985 में स्टार्ट हुआ था। द्रोणाचार्य आपको पता है सबके गुरु हैं, तो उन्हीं के नाम पे ये रखा गया है। किस क्या दिया जाता है इसमें, एक ब्रॉन्ज स्टैचू दिया जाता है, किसका, गुरु द्रोणाचार्य का, जो कि महाभारत में आप सब लोगों को पता है एक क्रिटिकल रोल इनका था। क्या क्या इसमें दिया जाता है, अगेन आपका 15 लाख रुपए का कैश प्राइस इसमें दिया जाता है और रोल ऑफ ऑनर जो कि गुरु द्रोणाचार्य की इसमें स्टैचू दी जाती है। ठीक है, तो हमने बात कर ली तीनों चारों अवार्ड के बारे में। आप इन आप इनको सबसे पहले आपको क्या याद रखना है कि कब से ये स्टार्ट हुए हैं, किसको ये दिए जाते हैं, क्या क्या इसमें दिया जाता है। और जैसे कि इसकी कैश प्राइस, सबकी कैश प्राइस पहले किसी की 5 लाख हुआ करती थी, किसी की 15 हुआ करती थी, 15 से 25 कर दी गए और 5 से 15 कर दी गई है, मतलब इनकी कैश प्राइस भी बढ़ा दी गई है, तो इसलिए भी ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और 2021 में ये किसको दिए गए हैं ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो अब आ जाते हैं हम अपने क्वेश्चन पे। क्वेश्चन क्या था आपके लिए, who was the first female to receive Dronacharya award. तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सुनील दाबास। इनको मिला था पहली बार, आ, मतलब ये पहली फीमेल थी जिनको कि 2012 में Dronacharya award से सम्मानित किया गया था। और 2014 में इनको पद्मश्री अवार्ड भी मिला है। ये मतलब इंडियन कबड्डी टीम की कोच प्लेयर थी, तो इसलिए इन्होंने बहुत ही आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस की थी आ, मतलब कोचिंग के फील्ड में, तो 2012 में dronacharya award दिया गया था। तो फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था। और इम्पॉर्टेंट जानकारी के लिए आप जुड़े रहिए Pathshala Rishikesh के साथ। आप हमारे ऑफलाइन बैचेस भी आठ से पाँच बजे तक कोचिंग इंस्टीट्यूट आके इनरोल कर सकते हैं। बाकी आप हम हमको इन सोशल मीडिया हैंडल पे फॉलो कर सकते हैं Pathshala Rishikesh के नाम से। Thank you so much, have a nice day, bye bye.